Hi guys, very good evening to all of you. कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सबका आज के सेशन में, जहां पर बातचीत करने वाले हैं एक बेहद इंपॉर्टेंट, बच्चों के मन में एक बहुत बड़ा डाउट रहता है लेकर के सर क्लास कौन सी लें, Regular बैच लें या Fast Track लें, उसी के बारे में चर्चा करने के लिए मैं CA Rahul Garg आप सबके साथ आज यहां पर उपलब्ध हूं। सबसे पहले वीडियो में लाइक बटन प्रेस करते हुए अपनी उपस्थिति जो है दर्ज कराएं और उसके बाद जो है हम इस गंभीर मुद्दे पर बातचीत करेंगे, क्योंकि अगर स्टूडेंट ने गलत चॉइस कर ली तो कई हद तक, काफी हद तक हम कह सकते हैं कि आने वाले अटेम्प्ट पर इस डिसीजन का आपके असर पड़ सकता है। तो मैं आज यहाँ आपको बताऊंगा <clears throat> कि आपके हिसाब से और आपके लिए कुछ ऐसे पैरामीटर्स हैं जिनके बेस पर हम जज करेंगे Regular और Fast Track बैच को और ये जानेंगे कि आपके लिए कौन सा बैच जो है वो ज्यादा सूटेबल रहने वाला है। तो एक बार फटाफट से जो है आ जाइए, अपनी हाजिरी जो है लगा दीजिए। <clears throat> बच्चे आ रहे हैं, जितने आ रहे हैं भाई लाइक करते रहें और लाइव चैट में लिखकर जो है hello sir, good evening sir, hi sir, sayonara, कुछ भी लिखकर जो है हमसे बातचीत करते रहें। शब्द मैटर नहीं करते, भावना मैटर करती है, इमोशन मैटर करती है। आइए जी, तो मैं आपको फटाफट से ले चलता हूं यहां, ये लीजिए। तो, तो हमारे सामने एक टेबल के माध्यम से मैंने कुछ डिफरेंशिएटिंग पॉइंट्स बताए हैं जहां पर मैं आपसे बातचीत करूंगा कि Regular Fast Track बैच किस तरह से डिफरेंट होते हैं और ये किसके लिए सूटेबल हैं, और उसके बाद आप बच्चों के लाइव चैट में जो भी सवाल रहेंगे उन सवालों के उत्तर भी जो है हम दे देंगे। इससे पहले कि हम आगे बढ़े आपको बता दें कि हमारी वेबसाइट ca rahul garg dot com पर चल रहा है भारी डिस्काउंट, जो कि अंतिम दिन रहेगा कल ट्वेंटी फोर्थ ऑफ मई को रात बारह बजे से प्राइसेस बढ़ जाएंगे। तो अगर आप भी कोई क्लास लेना चाहते हैं then you can visit our official website और यहां से आप कोई भी क्लास ले सकते हैं। और साथ ही बता दो इसके लिए कोई कूपन कोड लगाने की आवश्यकता आपको नहीं है, प्राइसेस ऑलरेडी डिस्काउंट कर दिए गए हैं। चलिए जी, अब इस मुद्दे पर आ रहे हैं, Regular बैच लें या Fast Track बैच लें, ये बता देते हैं आपको। सबसे पहली बात, बच्चे कह रहे हैं सर आपके कौन से सब्जेक्ट्स उपलब्ध हैं। और एक बात और बता दूं, जो मैं ये वीडियो बना रहा हूं इसको जेनेरिक ना समझें कि यार हर किसी टीचर का Regular बैच ऐसा होता है या फिर हर किसी टीचर का Fast Track बैच ऐसा होता है। ये स्पेसिफिकली RSA यानी कि Rahul Shikha academy में मैं जो पढ़ाता हूं CA Rahul Garg उसके बारे में है। तो अगर मैं आपको कुछ Fast Track बैच के बारे में, Regular बैच के बारे में बताऊंगा, वो सिर्फ मेरी अकेडमी, हमारी अकेडमी और हमारी क्लासेस के लिए ही रहेगा। सबसे पहला सवाल बच्चे पूछते हैं, सर बताइए कि आपके कौन-कौन से सब्जेक्ट उपलब्ध हैं। तो भाई ग्रुप वन के अंदर जो accounts और cost है और ग्रुप टू के अंदर एडवांस अकाउंट और fm eco, हमारे पास इनका Regular बैच भी है। और जब आती है Fast Track बैच की बात तो सेम टू सेम यहां पर एप्लीकेबिलिटी हो जाती है। ग्रुप वन के अंदर accounts और cost और ग्रुप टू के अंदर एडवांस अकाउंट और fm eco का Fast Track बैच भी आता है। क्योंकि।
एग्जाम रिसेंटली बच्चों के खत्म हुए हैं और मैंने हाल ही में एक वीडियो बनाई थी जहां पर मैंने बताया था कि क्या आप अपने रिजल्ट का इंतजार करें या फिर क्लासेस स्टार्ट कर दें। तो काफी सारे बच्चों का ऐसा मैसेज आया कि सर हम अभी तक जो है ब्लर थी स्थिति, लेकिन आपने क्लियर कर दी, तो हम अपनी क्लासेस स्टार्ट करना चाहते हैं। और उसके अगला सवाल जो जहन में आता है बच्चों की कि यार Regular क्लास लें या Fast Track लें, तो बहुत सारे बच्चे आज की डेट में ऐसा चुनाव को लेकर जो है चिंतित हैं कि कौन सी क्लास ली जाए। उन सभी का जो दुख है इस बारे में, उन सभी का जो क्वेश्चन मार्क है उसे हम यहाँ पर क्लियर करेंगे। पुत्र ये लीजिए, कुछ बच्चे साथ में लाइव चैट में लिख रहे हैं, उनका उत्तर भी मैं देता रहूंगा। सबसे पहला बात आ गया सूटेबिलिटी। सर ये सूटेबल किसके लिए है? तो Regular बैच किसके लिए सूटेबल है? If you are a student who is studying first time. जी हाँ, अगर आपने पहले कभी भी सब्जेक्ट नहीं पढ़ा और पहली बार पढ़ रहे हैं तो आपके लिए सिर्फ और सिर्फ Regular बैच ही बना है। या फिर आपने पहले पढ़ा था, स्टडीड अर्लियर, ब्रैकेट में क्या लिखा है, फ्रॉम एनी टीचर, कहां से पढ़ा मैटर नहीं करता, किसी भी टीचर से, लेकिन टोटली वीक है कॉन्सेप्ट में भी और क्वेश्चंस में भी। मतलब ना तो कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर है और क्योंकि कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो क्वेश्चन हो ही नहीं सकते। मैंने वर्ड देखी क्या लगा है टोटली, मतलब अगर आपको लगता है क्लास तो ली थी लेकिन ना कोई फायदा नहीं हुआ, या तो टीचर की चीज आपको क्लिक नहीं की, टीचर खुद से समझा नहीं पाई, या फिर आप समझ नहीं पाई, या फिर आप किसी भी कारण से क्लास नहीं लगा पाए, व्हाटएवर द रीजन में भी कॉन्सेप्ट और क्वेश्चन दोनों में ही कमजोर है, तब भी आपके लिए बैच कौन सा है, regular batch. Very very important. साथ में यहाँ पर टाइम अवेलेबिलिटी की बात आ जाती है। अब बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने ग्रुप वन का एग्जाम दे दिया, ग्रुप टू का एग्जाम कहते हैं सर देना चाहते हैं नवंबर 2023 में, लेकिन समय ना बड़ा कम है, हम लग रहा है कि हम Regular बैच तो कर नहीं पाएंगे, तो ना Fast Track बैच ले लेते हैं। बिल्कुल गलत। अगर आपके एग्जाम से पहले आपके पास चार से पांच महीने का समय है तो आपके लिए Regular बैच ही है। एक Regular बैच बता दूं आपको, अगर आप ढंग से पढ़ेंगे, डेली एक क्लास देखते हैं, तो ऑलमोस्ट थ्री मंथ्स के अंदर, यानी कि अप्रोक्सीमेटली 90 डेज के अंदर आपका Regular बैच खत्म हो जाता है। अभी हम मई एंड पर हैं, अगर आप आज भी अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं तो जून का पूरा महीना, जुलाई का पूरा महीना और लेट्स से अगस्त का भी लगा दिया, ठीक है, ग्रेस ले लिया हमने आठ दस दिन, अगस्त एंड तक आप अपनी Regular क्लास खत्म कर सकते हैं। बच्चे कहते हैं सर डेली कैसे पढ़ा जाएगा? ओ भाई ca के course में है, डेली पढ़ना होता है, ऐसा कोई छुट्टी उट्टी नहीं होती, और होती है तो कभी कभार छुट्टी ले ली बीच में स्टडी शेड्यूल से, otherwise we have to study daily और आराम से हम अगस्त एंड तक यानी कि तीन महीने के आसपास तक अपना क्लास खत्म कर सकते हैं। तो जिन भी बच्चों को डाउट ये मन में आ रहा है कि यार हमारे पास तो टाइम कम है, हम नवंबर में कैसे देंगे, हम Fast Track ले लेते हैं, क्योंकि बहुत सारे बच्चों का मुझे डाउट आया है ऐसा, और कई बच्चे ऐसे हैं जो Fast Track लेकर बैठ के कहते हैं हम ना नवंबर के लिए कर रहे हैं तैयारी और हम Fast Track से पढ़ेंगे। Fast Track course बता दूं किसके लिए सूटेबल है, जरा ध्यान से देखिएगा। It is suitable for those students who have studied once from any teacher and want to revise conceptually, मतलब पहले एक बार पढ़ चुके हैं, कुछ कुछ चीजें लग रहा है भूल गए या फिर कुछ कुछ चीजें जो समझ नहीं है, मतलब पचास साठ परसेंट क्लियर है, बाकी का क्लियर नहीं है, तो उसके लिए आप डेफिनेटली Fast Track ले सकते हैं। या फिर आप रिपीटर हैं, ऐसे स्टूडेंट जो कि थोड़ा अनफॉर्चुनेट रहे हो, अपना अटेम्प्ट क्लियर नहीं कर पाए, तो क्योंकि आपके पास पूरा कोर्स करने का समय नहीं है, तो इसके लिए हमने उस Regular कोर्स को शॉर्ट करके Fast Track बना दिया।
वो भी आप, वो आपके लिए सूटेबल रहेगा। लेकिन अगर आप कैटेगरी वन में आ रहे हैं, आपने पहले कभी नहीं पढ़ा तो आपको Regular बैच से ही पढ़ना है। हम जानते हैं सीए का कोर्स इतना, सीए का एग्जाम इतना टफ माना जाता है, सीए का कोर्स इतना प्रेस्टीजियस माना जाता है। अगर आप आधी अधूरी नॉलेज लेकर जो एग्जाम में जाएंगे तो आप अपने साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। आप एक अच्छे chartered accountant नहीं बन पाओगे बिना पूरी नॉलेज के। मैं ये नहीं कह रहा कि Fast Track से पास नहीं हो सकते, पहली बार लेकर आप Fast Track से डेफिनेटली पास हो सकते हो, लेकिन एक होता है गारंटी, हम कहते हैं अगर हमारा Regular बैच कोई बच्चा लेगा और पहली बार पढ़ रहा है तो डेफिनेटली वो जबरदस्त मार्क्स लेकर आ सकता है, 80 90 प्लस भी मार्क्स लेकर आ सकते हैं, और जो काफी सारे बच्चे लेकर आते हैं हर अटेम्प्ट के अंदर। हर एक चैप्टर को, हर एक कॉन्सेप्ट को बहुत विस्तार में बताया जाता है, हर कॉन्सेप्ट को पकड़ पकड़ हर तरह से तोड़ा जाता है, मरोड़ा जाता है, उसके प्लेंटी ऑफ क्वेश्चंस किए जाते हैं। जो भी हमारा Regular बैच है उसमें ऑलमोस्ट हम 800 के आसपास क्वेश्चन करते हैं, जो भी हमारे सब्जेक्ट accounts, cost, advance account और fm eco। जहां तक Fast Track की बात आती है तो डिपेंड करता है सब्जेक्ट कौन सा है, किसी सब्जेक्ट में 250 के आसपास क्वेश्चन है तो किसी में 350 के आसपास भी क्वेश्चन होते हैं। लेकिन अगर आप पहली बार पढ़ रहे हैं तो आपके लिए सिर्फ और सिर्फ Regular बैच है। बच्चे कहते हैं सर हमारा ना नवंबर में एग्जाम है और हम ना Fast Track लेकर पढ़ रहे हैं। Fast Track को अगर आप ढंग से पढ़ोगे तो आप आराम से वन एंड हाफ मंथ के अंदर खत्म कर सकते हो। मतलब जब आपका रिजल्ट आता है उसके बाद ऑलमोस्ट तीन साढ़े तीन महीने के बाद हमारा जो अटेम्प्ट है, जो इंस्टीट्यूट अटेम्प्ट लेता है वो होता है, तीन साढ़े तीन महीने का गैप रहता है, तो उस समय पर आपके लिए Fast Track सूटेबल है कि आप Fast Track लेकर पढ़ाई कर लें और उसके बाद उसकी रिवीजन भी कर सकते हैं। लेकिन अभी के लिए हमारे लिए सूटेबल रहेगा Regular बैच, जो बच्चे नवंबर में पेपर देना चाहते हैं और जिन्होंने अभी तक सब्जेक्ट को टच नहीं किया या फिर किया लेकिन कुछ आता नहीं है। सवाल उठता है सर वैलिडिटी कितनी होती है, तो Regular बैच की वैलिडिटी रहती है पुत्र सिक्स मंथ की। एंड बता दें कि वैलिडिटी स्टार्ट होती है from the date of activation, ना कि डेट ऑफ परचेज से। मतलब अगर आपने आज खरीद लिया और आपने एक्टिवेट किया लेट से 10 जून को, तो 10 जून से उसके सिक्स मंथ स्टार्ट होंगे। वहीं Fast Track बैच जो उसकी वैलिडिटी होती है थ्री मंथ्स की, और ये वैलिडिटी इसी प्रकार से बनाई गई कि जैसे मैंने कहा आपको कोर्स कंप्लीट करने में लगेंगे पुत्र थ्री मंथ्स, तो हम उसका डबल टाइम देते हैं। सिमिलरली Fast Track को डेढ़ महीना लगता है तो उसका डबल टाइम थ्री मंथ्स के आसपास आपको दिया जाता है। बच्चे कहते हैं सर व्यूज कितने मिलेंगे जरा ये भी बता देना। आपको Regular कोर्स के अंदर हम देते हैं टू व्यूज। टू व्यूज का मतलब है कि आप एक लेक्चर को दो बार देख सकते हैं। सवाल उठते हैं दो बार देखना पड़ता है, कोई कहता है हम तीन देते हैं, कोई कहता है हम पांच देते हैं, कोई कहता है भाई अनलिमिटेड ले जा। बेचने का तरीका मार्केटिंग स्किल, भाई अनलिमिटेड ले जा। अब मैं भी कहने को अनलिमिटेड कर सकता हूं, क्या आप एक ही सब्जेक्ट को बार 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 देखते रहोगे? अनलिमिटेड देखना नहीं होता भाई, देखना एक ही बार होता है। ये तो कोई डाउट आ गया बाय चांस, उसके लिए आपको सेकंड व्यू जो है दिया जाता है और सेकंड व्यू यूज होता भी नहीं है। और Fast Track बैच में हम देते हैं वन पॉइंट सेवन व्यू, यानी कि एक बार आप पूरा कोर्स देख सकते हैं और सत्तर प्रतिशत और देख सकते हैं। यानी कि मान लीजिए कोर्स है सौ घंटे का, तो आप उसको एक सौ सत्तर घंटे देख सकते हैं। पहले सौ घंटे तो देख लिए एक बार, उसके बाद कोई डाउट वगैरह रह गया तो उसके लिए सत्तर घंटे एक्स्ट्रा आपको दिए जा रहे हैं, सेवेंटी परसेंट एक्स्ट्रा टाइम जो है पुत्र दिया जाता है। और ये डेट ऑफ एक्टिवेशन से आपकी वैलिडिटी भी स्टार्ट होता है। बच्चे पूछते हैं सर बहुत सारे टीचर हैं हार्ड कॉपी नहीं देते बुक्स की, प्राइस कम रखने के लिए कई बार ऐसा दिखा दिया जाता है कि ये देखो इतनी इतनी ही cost लगेगी आपको, लेकिन हमारे यहाँ आपको हार्ड कॉपी बुक्स मिलती है, चाहे आप पुत्र Regular बैच लेते हो या Fast Track बैच लेते हो। सर कितनी बुक्स मिलती है? अगर आप Regular बैच लेते हो तो चार से छह बुक्स आती है डिपेंडिंग ऑन सब्जेक्ट, जैसे accounts और एडवांस अकाउंट है।
उसमें आता है class puzzle, home puzzle, AS, गाथा और रिवीजन बुक। वहीं अगर आप cost पर जाते हैं तो वहां पर एक बुक और ऐड हो जाती है कॉस्टिंग गाथा की थियरी के लिए और cost का ब्लास्ट फ्रॉम द पास्ट. वहां fm eco में अगर जाते हैं तो छह किताबें आपको मिलती हैं, एफएम का क्लास पजल, एफएम का होम पजल, एफएम गाथा, एफएम का blast from the past, economics के दो मॉड्यूल, छह किताबें हार्ड कॉपी। और वो बुक्स जब आप कोर्स परचेज करते हैं उसी के अंदर बुक्स की cost इंक्लूड होती है और आपके घर तक जो भी आप एड्रेस देते हैं वो कुरियर का अमाउंट भी इसी के अंदर बेटा इंक्लूड होता है। और उसमें कई सारी बुक्स मल्टी कलर रहती हैं, जैसे fm eco में छह में से चार किताबें आपकी मल्टी कलर रहती है और दो ब्लैक एंड व्हाइट रहती हैं। वहीं अगर Fast Track की बात करते हैं तो आपकी बुक्स दो से तीन हो जाती हैं। Fast Track में मेनली दो बुक्स जो हर सब्जेक्ट में कॉमन है, एक है क्वेश्चन बुक, एक है सॉल्यूशन बुक। क्वेश्चन बुक के अंदर क्वेश्चंस होते हैं, उसमें हर चैप्टर के क्वेश्चंस को दो भाग में हम डिवाइड करते हैं। कुछ क्वेश्चंस ऐसे जो मैं क्लास में करवाता हूँ और कुछ जो मैं होमवर्क के लिए देता हूँ, और उन होमवर्क वाले क्वेश्चंस के सॉल्यूशन के लिए आपको सॉल्यूशन बुक दी जाती है कि आप करके चेक कर सके, क्योंकि Fast Track को जल्दी खत्म करना होता है। जबकि Regular बैच में किताबी होमवर्क की अलग बनाई जाती है, उसका नाम है होम पजल, और उसका कोई आंसर नहीं दिया जाता, क्योंकि Regular बैच है, हम चाहते हैं बच्चा खूब मन लगाकर जो है हमारे साथ साथ प्रैक्टिस करे, तो बच्चे को डेली होमवर्क दिया जाता है जो अगली क्लास में आकर पहले होमवर्क चेक किया जाता है। तो ये सिस्टम हमारा रहता है। बच्चे कह रहे हैं सर फास्ट कवरेज क्या होती है एक बार बताएंगे? तो 100% सिलेबस कवर किया जाता है आपके Regular बैच में, मतलब सारे चैप्टर, और Fast Track में भी आपके 100% सिलेबस कवर किया जाता है। हाँ, Regular बैच के अंदर जितने भी कॉन्सेप्ट है, चाहे इंपॉर्टेंट है अनइम्पॉर्टेंट, अगर सिलेबस में है तो हम वो करवाएंगे, लेकिन Fast Track में हम कराते सारे हैं, लेकिन फिर भी एक दो परसेंट अगर कोई कॉन्सेप्ट हमें लगता है इररेलिवेंट है, अनइम्पॉर्टेंट है, उसको हम छोड़ देते हैं। तो इसलिए हम वर्ड लगा देते हैं ऑलमोस्ट। ऑलमोस्ट सारे ही होते हैं, लेकिन कुछ एक छोड़ देते हैं जो कि हमें लगता है सूटेबल नहीं है। उसके बाद बच्चे कहते हैं सर क्वेश्चन कितने कराते हो? बच्चे Regular बैच के अंदर सारे ऑल क्वेश्चंस, आपका study material, RTP, MTP, past question paper, सारे क्वेश्चन रहते हैं। बड़ा ही कॉम्प्रिहेंसिव क्वेश्चन बैंक होता है। वहीं अगर आप Fast Track में आ जाते हो तो यहाँ पे हम जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है स्टडी मटेरियल के, आरटीपी के, एमटीपी के और पास्ट क्वेश्चन पेपर के, वो सभी के सभी इंक्लूड करते हैं। जिन बच्चों को accounts और एडवांस अकाउंट लेना होता है वो पूछते हैं क्या सर Fast Track के अंदर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड कवर होते हैं? जी हाँ, कवर होते हैं अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स भी। तो ये एक तरह से मैंने ओवरव्यू दिया आपको कि Regular बैच और Fast Track बैच में क्या अंतर होता है। हमारा जो Fast Track बैच है उसका ड्यूरेशन 60 से 80 घंटे का होता है और जो Regular बैच है उसका ड्यूरेशन 180 से 200 घंटे का होता है। तो ये ऑप्टिमम ड्यूरेशन माना जाता है। Fast Track जो कोर्स है हमारा प्योरली एग्जाम ओरिएंटेड है। हम सिर्फ उसमें इस तरह से पढ़ाते हैं कि हाँ यार ये बच्चा एग्जाम क्लियर करना चाहिए, क्योंकि बच्चा पहले से ही तंग होकर आ रहा है। जबकि Regular बैच में हम पूरी तरह से एंड डिटेल में, बच्चा कह रहे हैं सर Fast Track में डिटेल नहीं होगी, यार अपने आप सोचो ना, Regular बैच और Fast Track में कुछ तो फर्क होगा, नहीं तो दोनों सेम ही हो जाते, फिर दो अलग क्यों बनाने पड़ते। Regular बैच के अंदर बहुत डीप में जाकर हम चीजों को समझाते हैं और हर कॉन्सेप्ट के ऊपर ताबड़तोड़ क्वेश्चन करते हैं। जैसे मैंने बताया Regular बैच के अंदर ऑलमोस्ट 800 के आसपास क्वेश्चन होते हैं, तो Fast Track के अंदर 250 से 350 के आसपास के क्वेश्चंस रहते हैं। तो ऑब्वियसली फर्क तो रहेगा, लेकिन हाँ अगर आप पहली बार पढ़ रहे हैं मैं स्पेसिफिकली कह रहा हूं क्योंकि बहुत सारे बच्चों का ऐसा मुझे आया है मैसेज इंस्टाग्राम पर या अदर सोशल मीडिया पर, या हमारे इंक्वायरी नंबर पर कॉल आता है कि सर हमने मई में फर्स्ट ग्रुप दे दिया, नवंबर में ग्रुप टू है और हम Fast Track ले लेते हैं सो that जल्दी हो जाएगा। भाई जल्दी तो हो जाएगा लेकिन नॉलेज तो पूरी ले लो। और किसी को ऐसा लगे कि समय कम है तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, समय आपके पास जी भरकर है, पूरा है। अगर आप करना चाहें आराम से थर्टी फर्स्ट अगस्त तक सिलेबस खत्म करके सितंबर और अक्टूबर दो महीने में ताबड़तोड़ रिवीजन कर सकते हैं और बहुत अच्छे मार्क्स लेकर आ सकते हैं। आप बच्चों का अगर कोई डाउट है उसे मैं ले लेता हूं। देखते हैं, बच्चे कह रहे हैं सर FM eco lecturer studio recording और क्लास रिकॉर्डिंग। बेटा हमारी सारी क्लासेस स्टूडियो रिकॉर्डिंग मिलेंगी आपको। अगर मैं इसी सब्जेक्ट को क्लास रिकॉर्डिंग कर दूं तो जो मेरा 200 घंटे का बैच है वो 250 घंटे पे पहुंच जाएगा और Fast Track बैच 70-80 घंटे से 120 घंटे पर पहुंच जाएगा। हमारा एक ही मेन जो है नारा है RSA का और एक ही मेन प्रॉमिस है स्टूडेंट से कि हम बिल्कुल ऑप्टिमम समय में बच्चे को पढ़ाएंगे। समय वेस्ट करना हमारा मोटो बिल्कुल नहीं है। हमारा ये काम है कि बच्चे इस जैसे कोर्स में आए, ca जैसे कोर्स में जहां पर बहुत जरूरी है बच्चे का टाइम मैनेजमेंट होना, तो हमें भी खुद से बच्चे को ये चीज सिखानी होगी, तो हम क्लास रिकॉर्डिंग नहीं करते हैं। रोशन मखीजा लिखते हैं सर मैंने आपकी एडवांस और एफएम ली है Regular, thank you पुत्र, उम्मीद करते हैं आने वाला समय आप बहुत ज्यादा एंजॉय करने वाले हो। बच्चे कह रहे हैं Chirag I want to buy fast track lecture for November 2030 लिख दे, 23 लिखना चाहते होंगे बेटा, definitely you can go ahead. हमारी वेबसाइट है C A Rahul Garg dot com. और एक बार बता दूं, बहुत सारे बच्चे कई बार छोटा मोटा 100-200 रुपए के डिस्काउंट के लिए इधर उधर से क्लास ले लेते हैं, प्लीज ऐसा ना करें। हम ऐसे ऐसे केसेस देख चुके हैं जहां पर बच्चे ने मान लो कोर्स बुक किया फॉर एग्जाम्पल 10 मई को, और वो घूमता रहता है, घूमता रहता है वो ऑर्डर एक से दूसरी जगह, और हमारे पास एक एक महीना लग जाता है ऑर्डर आने में, और बच्चा 100-200 रुपए के लिए ऐसा करता है। तो आप जो हमारी ऑफिशियल वेबसाइट है C A Rahul Garg dot com, वहीं से क्लास खरीदें। जैसे ही आप क्लास खरीदेंगे इमीडिएटली आपको एक्टिवेशन की मिल जाएगा, immediately Google drive link, so that आप अपनी क्लासेस इंस्टेंटली देखना चालू कर सकते हो। और फर्स्ट चैप्टर के पीडीएफ नोट्स भी हम दे देते हैं, सो that जब तक हार्ड कॉपी बुक्स आपके एड्रेस पर पहुंचे तब तक आप अपनी क्लासेस देखना स्टार्ट कर दें। और समय सबसे कीमती है, यही मैं मानता हूं, और आपको भी इसी चीज को जो है तवज्जो देनी चाहिए, तो आप डायरेक्टली हमारी वेबसाइट से क्लास लीजिए। सर बट आपने सर एक इंटरव्यू लिया था, उनके 80 प्लस आए थे एडवांस और fm eco. बेटा आगे तो बताओ, ये मैं समझा नहीं आपका मैसेज। सर आज ही fm eco का लिया है, वेरी गुड। और साथ ही साथ कई बच्चों को ये बड़ा डाउट है, बच्चे कहते हैं सर हमने ना ग्रुप वन में accounts कहीं और से लिया था तो एडवांस अकाउंट आपका ले सकते हैं क्या, कोई दिक्कत तो नहीं? यार समझो ना, वो आपने accounts इससे पहले हो सकता है इलेवेंथ में, ट्वेल्थ में, सीपीटी या फाउंडेशन में किसी टीचर से पढ़ा होगा, वो टीचर बदल गया, फाइनल में फिर से बदलेगा। तो ऐसा कुछ नहीं है कि जिससे आपने ग्रुप वन में accounts लिया उसी से आपको पढ़ना है एडवांस अकाउंट। तो अगर आपने कहीं और से पढ़ा है ग्रुप टू में, आप डेफिनेटली हमारा fm eco और एडवांस अकाउंट का कॉम्बो ले सकते हैं, जहां पर आपको काफी सारी सेविंग्स भी जो है हो जाएगी। बच्चे ऐसा इसलिए पूछते हैं क्योंकि जब बच्चा फाउंडेशन से नया नया इंटर में आता है ना, बच्चे कहते हैं rahul sir का cost में नाम सुना, cost लेना है। अब cost लेते हैं अगर हंड्रेड बच्चे तो accounts एट्टी एट्टी फाइव बच्चे लेते हैं, तो जो बाकी पंद्रह रह गए उन्हें लगता है cost इतना जबरदस्त पड़ा है तो मन तो कर रहे हैं एडवांस अकाउंट और fm eco दोनों ले लें, लेकिन हमने ना accounts कहीं और से पढ़ा था। तो कोई बात नहीं पुत्र, मेरा कहा मानकर चले जाओ, निराश नहीं होगे और, और ज्यादा मजा आएगा आपको। सर ग्रुप टू हो गया, प्लीज बताइए इसके लिए अलग batch. Sir I can't afford a regular batch for FM, so may I buy fast track, I am already RSA student. बेटा आप हमारे इंक्वायरी नंबर पर एक बार फोन करो, आपकी अगर सहायता पॉसिबल होगी तो सहायता करेंगे। अगर आपने पहले नहीं पढ़ा तो मैं यही चाहूंगा Regular बैच लीजिए, ठीक है जी। और किसी का कोई सवाल हो इस बारे में आप जो है पूछ सकते हैं। और जिसने अभी तक लाइक नहीं किया पुत्र सेशन और लाइक कर दो। और, और कोई सवाल है थोड़ा तो पूछ लो, बाकी मेरी तरफ से मैंने काफी कुछ डिटेल में इसके बारे में बता दिया है। सर एक आपने इंटरव्यू लिया था, बेटा आगे तो बोल विपुल मंगला। सर एक आपने इंटरव्यू लिया था, उनके 80 प्लस आए थे Fast Track से। ऐसा नहीं है कि आपके 80 प्लस नहीं आ सकते Fast Track से, आ सकते हैं, डिपेंड करते हैं स्टूडेंट के ऊपर भी। कई बच्चे ऐसे होते हैं उन्हें खुद की मेहनत नहीं करनी, सिर्फ सर जो करा रहे हैं। अब मैंने अगर 350 क्वेश्चन करा दिए, बच्चा उसके बाद कह रहा है मैं तो किसी और टीचर की बुक भी सॉल्व कर लूंगा, मैं ये कर लूंगा, उसको हम रोक नहीं सकते। और Fast Track से पढ़कर भी 80 प्लस आ सकते हैं, ऐसी दिक्कत नहीं है। लेकिन बात है नॉलेज की। अगर एक बच्चा Fast Track लेकर 90 भी ले आया तो भी मैं ये कहूंगा कि बेटा तूने गलत किया, तुझे Regular बैच ही लेना चाहिए था, क्योंकि खाली मार्क्स मैटर नहीं करते जिंदगी के इम्तिहान में, नॉलेज सबसे ज्यादा मैटर करती है। जब chartered accountant बनकर जाएंगे इंटरव्यू में, अगर उस इंटरव्यू में ऐसा सवाल पूछ लिया जो कि Regular बैच से ही क्लियर हो सकता था, तो बंधु करोगे क्या? हमारे फ्यूचर का सवाल है, तो ऐसे शॉर्टकट डिसीजन हमें नहीं लेने हैं किसी भी गलत चीज के कारण। चलिए जी, बहुत अच्छा लगा आप बच्चों से एक बार फिर आज बात करते के, और मैं इसी के साथ लेता हूं अलविदा। ये वीडियो अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दीजिएगा, सो that उन्हें भी पता चल जाए कि भाई Regular और Fast Track में क्या डिफरेंस होता है। और जिसने क्लास बुक करनी है भाई, कल रात 12 बजे तक डिस्काउंटेड प्राइसेस रहेंगे हमारी वेबसाइट पर, तो आप जाकर जो है क्लासेस ले सकते हैं, उसका प्राइसेस बढ़ जाएंगे।